दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए 8 अक्टूबर 2022 सनिवार की पांच बड़ी भर्थों की अपडेट लेके आ चुके हैं इन भर्थों के फोर्म भरना बिलकुल मत भुलिएगा सुनेरा अवसर निकला है ओल ओवर इंडिया से आप आवेदन कर सकते हो महिला पुरुष दोनों केंडिडेट इन फोर्म को भर सकते हैं दस्वी बारेओ डिग्री पांस के लिए आपर बड़ा अवसर निकला है जिहां दोस्तो पी भी भर्थी के लिए आजी से ओनलाइन आवेदन परकिरिया श्टार्ट हो चुकी है आठ अक्टूबर 2022 की ये बड़ी भर्थी की अपडेट है 600 इभाग में भी 5000 पदों के लिए आवेदन परकिरिया चल रही है खादे इभाग फूट डिपार्टमेंट के अंतरगत भी बड़ी भर्थी की अपडेट आ चुकी है इस वीडियो में आपको complete जानकारी देंगे कि किन किन अन्य दो इभागों के अंतरगति भर्थी आई निकली है किस पोस्ट के लिए कितनी number of vacancies है क्या eligibility कराइटिरिया है कैसे आप इन भर्थीों की official notification की PDF डाउनलोड कर सकते हो कैसे apply कर सकते हो और कब से कब तक आप apply कर सकते हो step by step पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में अंतरग इस वीडियो को पूरा देखने पर आपके सभी सवाल और आउट के लिए रोंगे तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कोई शुरू करते हैं 8 अक्टूबर 2022 की 5 बड़ी भरतियों की पूरी जानकारी जी हाँ दोस्तों जो यहाँ पर इसमें first number पर जोब निकली है वो निकली है professional examination board में वैवसाइक प्रिक्सा मंडल PB के अंतर गजय भरतिय निकली है गुरूप 2 की यहाँ पर पोस्ट निकली है गुरूप 2 के लिए पोस्ट है यहाँ पर assistant accountant officer accountant और deputy auditor की vacancies इसके अभी declare नहीं की गई है जल्दी declare की जाएगी इसके official portal पर बात अगर इसकी important dates की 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 जाए तो आवीदन प्रकिरिया इस बरती के लिए आज इस से start होने जा रही है जहां दोस्तों starting date online आवीदन करने की 8 October 2022 है last date online आवीदन करने की 22 October 2022 है fees payment की last date भी 22 October 2022 है correction की last date 27 October 2022 है exam date 18 से 19 November 2022 है sale आप उस्ट वाई इसकी official notification की PDF से चेक कर सकते हो degree pass candidate इस बरती के लिए apply कर सकते है age limit 18 से 40 hours है fees की यहाँ पर बात करें तो general या other state के लिए 560 रुपे है SSTOBC के लिए 310 रुपे है जो की आप cash, debit card, credit card या net banking से payment कर सकते हो selection होगा इसमें आपका return examination के आधार पे online तरीके से ही आप आवीदन कर सकते हो MP मद्यपर्दी जोब location है all over India से आप इस बरती के लिए online आवीदन कर सकते हो pb.mp.gov.inage की official government website है जिस से आप online आवीदन कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर इसमें second number पर job निकली है वो निकली है education department में शिक्साई भाग के अंदर गदे बरती है train graduate teacher सिक्सक की बरती है TGT के लिए यहाँ पर 5000 के लगबग vacancies निकली है बाद अगर important date की की जाए तो आवीदन करने की अंतिमतिती यहाँ पर 5 November 2022 है आवीदन 6 October से चल ले है last date यहाँ पर 9300 से यहाँ पर sale आपको 9300 से 4800 परती महा के लिए provide की जाएगी बाद अगर educational qualification डिटेल की की जाए तो डिग्री डिपलोमा बी एड, बील एड, डील एड, एस्टी या स्टी ती से आप apply कर सकते हो 18 से 42 वर्श आयु सीमा है फीस आप notice से ही category wise चेक कर सकते हो written exam के आधार पे इसमें आपका selection होगा, online तरीके से ही आप इस बढ़ती के लिए आवेदन कर सकते हो हर्याना job location है hkrnl.iti.haryana.gov.in ये इसकी official website है जिससे आप online आवेदन कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जहाँ पर 3rd number की job है, वो निकली है Food Safety and Standard Authority of India में भारती खादे सुरक्षा और मानक प्रादिकर्ण, यहाँ पर खादे भाग के इंतर गजिभरती है, Post Advisor, Joint Director, Senior Manager, Deputy Director, Manager, Assistant Director, Deputy Manager, Administrative Officer, Senior Private Secretary, Personal Secretary, Assistant Manager, Assistant, Junior Assistant, Stop Car Driver की, Vacancy जाबिस की Official Notification से Post-Wise चेक कर सकते हो बाद अगर Important Date की की जाए, तो आवे दन इसके लिए 10 October से सुरू होंगे, Last Day 9 November 2022 है, Peace Permanent की Last Day भी 9 November 2022 है, बाद अगर सेल लिए डिटेल की की जाए, तो Advisor Post के लिए 1,44,200 से भी यहाँ पर 2,18,200 है, Joint Director, Senior Manager के लिए 8,88,800 से 2,9,200 है, Deputy Director, Manager के लिए 67,700 से 2,8,700 है, Assistant Director, Deputy Manager के लिए 56,100 से 1,77,500 है, Administrative Officer, Senior Private Secretary के लिए 47,600 से 1,51,000 है, Personal Secretary Assistant Manager के लिए 44,900 से 1,22,400 है, Assistant के लिए 35,400 से 1,12,400 है, Junior Assistant के लिए 25,500 से 81,000 है, Staff Car Driver के लिए 19,900 से 63,200 से लिए है, Degree और PG, Degree धार केंडिडेट इस भरती का फोर्म बर सकते हैं, IUC मा मैक्सिमम 56 और 58 वर्स है, Face भी आप नोटिस से ही चेक कर सकते हो, Test और इंडियू से जेन होगा, Online तरीके से ही आप इस भरती के लिए आवीदन कर सकते हो, All India से आवीदन कर सकते हो, FSSAI.joe.inage की ओफीशल वेबसाइट है, जिससे आप Online आवीदन कर सकते हो, उसके बाद दोस्तों जेहां पर 4th नंबर पर जोब निकली है, वो निकली आए एजुकेशन डिपार्टमेंट में, 6 साई भाग के अंतरकते भरती है, Lipik कलर की पोस्ट है, 1621 वेकेंट से जहां पर निकली है, बात अगर इसकी इंपोर्टेंट डेट की की जाए, तो आवीदन इसके लिए भी 6 उक्टूबर से चल ले है, Last date 27 उक्टूबर 2022 है, Feast payment की Last date 27 उक्टूबर है, Merit List की डेट 6 नॉमबर 2022 है, Typing Test की डेट यहां पर 22 नॉमबर है, Intu की डेट 4 दिसमबर 2022 है, Sale लिए आप नोटिस से चेक कर सकते हो, 12 पास Candidate इस भरती के लिए अफलाई कर सकते हैं, Age Limit 18 से 40 उर्ष है, Feast General OBC के लिए 750 से SST के लिए 500 है, जो कि आप Demand Raft Postal Order और NFT से जमा करा सकते हो, PT Return Test और Typing Test के आधार पर चेन होगा, Offline आवीदन कर सकते हो, UP उत्तर परदेश जोब लोकेशन है, upmsp.edu.in इसकी ओफीशल वेबसाइट है, जिससे आप आवीदन पर तर डाउनलोड कर सकते हो, उसके बाद दोस्तों जो 5.4 लाश नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है, Indian Institute of Science, Education and Research में, भारती, विज्ञान, सिक्सावर, अनुसंदान, संस्तान के इंतरकति भरती है, पोस्ट है, लाइबरेडियन, इंजीनियर, असिस्टेंट, रजिस्टर, सुपरिंटेंडेंट, जूनियर असिस्टेंट, अटेंडेंट, और भी पोस्ट है, 75 वेकिंट से जहां पर निकली है, बात अगर इंपोर्टेंट डेट की की जाए, तो लास्ट इट, 31 ओक्टूबर 2022 है, से लिए आप नोटिस से ही चेक कर सकते हो, दस्वी बारवी डिग्री, पीजी डिग्री से आप एपलाई कर सकते हो, 30, 32, 35, 36, 40, 56 वर्ष मैक्सिमुम आयू सीमा है, अलग-अलग पोस्ट के लिए, फीज आप नोटिस से ही चेक कर सकते हो, टैस्ट और इंच्चू से चेन होगा, ओवेन आवीदन कर सकते हो, भोपाल MP मदय परदेश जोब लोकेशन है, पूल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, IISERB.AC.Index की ओफीशल वेबसाइट है, जिससे आप उवेन आवीदन कर सकते हो, तो दोस्तो ये थी आज की अनिके 8 उक्टूबर 2022 की टोफ 5 भर्थों की पूरी जानकारी, अगर आपको अभीन भर्थों के बारे में और ज़्यदे जानकारी चाहिए, तो लिंक आपको हमारी वेबसाइट ाइंडी सरकारी नोकरी.in का नीचे डिस्क्रिप्शन पलस फर्स्ट कमेंट बोक्स में मिल जाएगा, और हमारी इस पेज पर विजिट करके आप ही इसे किसी भी भर्थी के ओफीशल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो, और किसी भी भर्थी के लिए अपलाई भी इसे कर सकते हो, लिंक यहीं पर आपको सभी भर्थियों के प्रोवाइड करा दिगे हैं, तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही, I hope इस वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेड जरूर करें, साथ ही साथ दोस्तों, गर आपने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्मेंट जोब्स की ऐसी बिग अपडेट अपलोड करते हैं,